गुट मॉर्निंग फर्स्ट ग्लास बेटा मैंने आप लोगों को E.V.S में चैप्टर नमबर 11 रीट करवाया था हमारे चैप्टर की हेडिंग थी आवर प्लांट्स ठीक है तो एक बर हम फिर से रिवाइस कर लेते हैं सम प्लांट्स आर स्मॉल यानि कि हमारे आसपास हम बहुत सारे प्लांट्स देखते हैं कुछ प्लांट्स बिग होते हैं यानि कि बड़े होते हैं और कुछ प्लांट्स स्मॉल होते हैं यानि कि छोटे होते हैं तो देखो जैसे एक बैनियन ट्री था यह इतना बिग है और यह तुलसी का पेड़ है जो कि इतना स्मॉल है यह बड़ा है और यह चोटा है तो इस तरह अलग-अलग तरह के पेड़ हम लोग अपने असपास देखते हैं parts of a plant एक plant के कितने parts होते हैं तो देखो यहाँ पर fruit है यह देखो यह flower है यह leaf है यह stem है तने को हम लोग stem केते हैं और root को हम लोग ज़ड केते हैं ठीक है तो अगर आपसे पूछा जाहें कि parts of a plant बताओ तो आप बताओगे fruit, flower, leaf, stem, root ठीक है यह आपको लर्न करना यह इंपोर्टन टेटी कि आपको लर्न करना इसको नेक्स देखिए फिर हमने पढ़ा the fruits of plants have seeds यानि कि जो fruits होते हैं किसी भी plant का जो fruit होता यानि कि जो फल होता है उसमें seeds होते हैं यह जो बीज होते हैं वही फिर वापिस से एक new plant बना देते हैं तो हमने पढ़ा था कि जो बहुत big plants होते हैं जो बड़े-बड़े plants होते हैं उन्हें हम trees कहते हैं और जो small plants होते हैं उन्हें यह हम bushes या फिर herbs कहते हैं ठीक है इनकी meaning मैंने word meaning में लिख रख ही है तो मैं आपको वहां पर फिर से समझाओंगी फिर देखिया हमने पढ़ा था कि कुछ fruits होते हैं जैसे कि यह fruits हमें सारे fruits कि से मिलते हैं प्लांट से मिलते हैं औरेंज, papaya, apple, pear, pineapple, mango, banana, guava, graps, watermelon यह सब क्य जैसे cauliflower, bitter gourd, potato, carrot, radish, onion, brinjal, cabbage, tomato, and cucumber फिर हमने कुछ flowers पढ़े थे जैसे lotus, marigold, tulip, कोई साथ भी flower हो सब हमें किस से मिलते हैं प्लांट से मिलते हैं ठीक है तो यह था इस chapter में कि big plants को हम लोग trees कहते हैं small plants को हम लोग bushes या फिर herbs कहते हैं फिर हमने अलग-अलग चीजे पढ़ जो हमें plants से मिलते हैं जैसे fruits, vegetables, and flowers. Now, coming to the exercise part, देखो, first है tick the correct option, tick the correct option में आपसे first पूछा गया है plants are, अब plants कैसे होते हैं, big होते हैं, या फिर small होते हैं, या फिर दोनों तरह के होते हैं, तो हमने टिक किया both, both मतलब दोनों तरह के होते हैं, big भी होते हैं, और small भी होते हैं next है very big plants are called, जो बहुत बड़े पेड होते हैं, उनको क्या कहते हैं, उनको हम trees कहते हैं, तो हमने trees पर tick कर दिया, third है plants give us, plants हमें देते हैं, vegetables देते हैं, या फिर fruit and flowers देते हैं, या all of these, all of these मतलब ये सारे, तो plants से तो हमें सब कुछ मिलता है, vegetables भी मिलता है, fruits भी मिलता है, flowers भी मिलता है, तो हमने टिक कर दिया, all of these, all of these मतलब ये सारे, fourth है, rose is a, rose क्या है, rose एक fruit है, या एक flower है, या फिर बोथ है, तो हमने लिखा कि rose एक flower है, तो हमने flower को टिक कर दिया, next है, filling the blanks with suitable words, अब हमें इस blanks को फिल करना है, भढना है, first है, the dash grow into new plants, क्या ऐसी चीज होती है, ज तो हमने पढ़ा था, जो seeds होते है, seeds मतलब, beege, तो जो beege होते है, उससे new plant बनते है, तो इसलिए हमने लिख दिया, the seeds grow into a new plant, next है, dash plants are called bushes and herbs, कौन से plants को bushes या फिर herbs कहा जाता है, तो हमने पढ़ा था, कि जो छोटे plants होते हैं, जो small plants होते हैं, उनको bushes या फिर herbs कहा जाता है, third ह Plants gives us Plants हमें देते हैं Dash, dash and dash तो क्या देते हैं Plants हमें Plants हमें Vegetables देते हैं Fruits देते हैं and Flours देते हैं Next, True and False True and False में आपसे First पूछा गया है The fruit of vegetable have seeds जो Vegetables के Fruits होता है उनके seed होती है ऐसा थोड़ी है जो Fruits होते हैं उनमें जो seed होता है वो क्या करता है, new plant बनाते हैं, हमने पढ़ा था ना, तो यह हो गया false सेकेंड है, carrot is a vegetable, carrot एक vegetable है, गाजर एक vegetable है, बिल्कुल है, तो हमने लिख दिया true next, mango is a fruit, mango एक fruit है, ये भी सही है, तो हमने लिख दिया true next है, marigold is a flower, marigold जो है, वो एक flower है, बिल्कुल है, तो हमने लिख दिया true next है, match the following, ये match the following बिटा, आप लोग कैसे करोगे, या तो आप इनके नाम लिख लेना और फिर कर लेना, या फिर आप सिर्फ match the following बुक में ही कर लेना, notebook में रहने देना ठीक है, तो देखो, ये plant है, ठीक है, ये tree है, तो tree को हमने tree से match कर दिया, next है rose, rose एक flower है, तो हमने flower से match कर दिया, next है grapes, grapes क्या है, एक fruit है, तो हमने fruit से match कर दिया, और फिर ये क्या है, ये है cauliflower, और cauliflower क्या है, एक vegetable है, ठीक है, तो हमने vegetable से match कर दिया, तो आप यहाँ पर इसमें लिक लेंगे यहाँ पर आपको मैच तो करना ही है तो आप फिर क्या करेंगे ढ्र tego करेंगे बिता है फिर आपको यह द्रॉ इक करना पड़ेगा ठीक है तो आपके ढ्रोक कर लीजेगा क्योंकि आपके मैच दो पॉलाइंग में लिए रखा है कि यह tree है यह flower है तो आप यहाँ पे tree या flower नहीं लिख सकते हो तो इसलिए आपको इसको draw ही करना पड़ेगा ठीक है draw करके कर लेना अपने notebook में या फिर सिर्फ बुक में कर लेना कोई problem नहीं है next है answer the following questions इसमें first question पूछा है name some parts of a plant किसी भी plant के कुछ parts के बारे में बताओ हमने पड़ा था ना plants के कौण कौण से पड़े था हमने flour पड़ा था हमने fruits पड़े थे हमने stem पड़ा था हमने leaf पड़ा था हमने roots पड़ा था तो हमने यहाँ पर लिख दिया some parts of plants are fruit, flower, leaf, stem and root सेकंड है give some examples of tree अब यह खह रहे हैं कि tree के कुछ example बताओ तो tree के अपने हमने example क्या बता है mango tree and banyan tree ठीक है तो इस तरह हमें tree का example बताना था आप apple tree भी लिख सकते हैं आप mango tree भी लिख सकते हैं आप kuch भी लिख सकते हैं ठीक है नेक्स्ट है name some flowers अब इसमें हमें कुछ flowers के नाम बताने तो आप अपने मर्जी से कोई भी फ्लार लिख सकते हैं नहीं तो फिर जो मैंने लिखा है वो लिख लेना lotus, rose, lily and sunflower नेक्स्ट कोशन है name some vegetables आपको कुछ vegetables के नेम बताने तो हमने बताया potato, onion, tomato and carrot ठीक है उसके बाद देखिए आपको ये picture ड्रॉ करनी है अपने note book में ठीक है ये जहां तक work complete हो जाएगा उसके बाद आप एक दूसरा page लेंगे एक fresh page लेंगे ठीक है एक new page में आपको ये करने के बाद आपको बताना है कि ये इसका fruit है ये इसका flower है ये leaf है ये stem है और ये root है ठीक है तो ये ड्रॉ करके आपको करना ही अपने note book के अंदर next देखिए अब ये ये है आपके word meanings इसमें first है plants मतलब पौधे, flower मतलब फूल, leaf मतलब पत्ती, root मतलब जड, stem मतलब तना, fruit मतलब फल, bushes मतलब जाडिया, pre मतलब पेड, vegetables मतलब सबजिया और herbs मतलब जड़ी बूटी ठीक है तो ये word meaning भी आपको अपने note book में करना है और इसके अलावा जितना भी exercise part हमने इसमें discuss किया है ये a, b, c, d, e, और ये ये भी आपको note book में करना है ये पूरा work जो मैं आपको बता रहे हूँ ये पूरा work आपको अपने note book में complete करना है ठीक है chapter की reading करनी है एक बार फिर से और फिर इन चीजों को अपने note book में complete कर लेना है और learn करना है फिर भी अगर आपको कोई problem आए तो आप मुझसे next class में पूछ सकते हैं मिलेंगे फिर अपने next class में till then bye take care